अभिषेक प्राधी आए हुए हैं। हाँ जी, अभिषेक प्राधी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं? हुँ, हुँ, बोलिए।
अ, जी सर, मैं ये जानना चाहता था आपसे कि मेरे अकॉर्डिंग के हिसाब से हिंदू धर्म पहले आया था, हिंदू धर्म बोले तो सनातन धर्म और आपकी मैंने 1-2 स्ट्रीम सुना हूँ, लगभग 5 स्ट्रीम सुना हूँ, तो आपके अकॉर्डिंग सबसे पहले आया है बौद्ध धर्म, तो आप मुझे कुछ कन्फर्मेशन दे सकते हैं कि सबसे पहले कौन-सा धर्म आया था?
हुँ, हुँ। अच्छा, अभिषेक जी आपने कहा कि आपको लगता है कि कोई हिंदू धर्म या सनातन धर्म जो है सनातन।
सनातन, जी, यानी मेरा कहने का मतलब
अच्छा, सनातन नाम अ, सनातन नाम सुन लीजिए, मेरी बात पहले सुन लीजिए। सनातन नाम का कोई धर्म है क्या आज?
जी, जी।
जब देश आज़ाद हुआ जब देश आज़ाद हुआ तो पूरे एससी समाज था, उससे बाबा साहब वहाँ पे थे कॉन्स्टिट्यूशन में।
नहीं, नहीं, नहीं सर।
उसके अलावा वहाँ पे और भी मेंबर थे और पूरा जो जो संविधान सभा देश का बना, जो सांसद बना, जो राज्यसभा बना, उन सब में देश के ज़्यादातर क्या लगभग बहुत ज़्यादा जो है, जो सो कॉल्ड ब्राह्मणवादी लोग थे, वही लोग थे वहाँ पे। तो जब ये सारी चीज़ें बन गई, उसमें क्या कहीं पे सनातन धर्म नाम का कोई ज़िक्र आया कि हमारे देश में कोई सनातन धर्म अ, अस्तित्व में है? जी, अभिषेक अपराधी।
नहीं, जी सर, मुझे इस बारे में इतनी जानकारी नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा क्या है गूगल के अ, अकॉर्डिंग चलता हूँ थोड़ा मैं।
हुँ। अच्छा, उन्होंने कॉलम उन्होंने कॉलम क्या दिया? धर्म के कॉलम में क्या दिया? आपको कौन-सा धर्म बताया कि आप कौन-से धर्म के हैं?
देखिए, धर्म तो मुझे बाद में हिंदू धर्म बताया, जो भी मैं भी अ, कोई भी डॉक्यूमेंट्स भरता हूँ उसमें हिंदू धर्म आता है।
हिंदू धर्म, मतलब उन्होंने सनातन धर्म आपको नहीं बताया।
जी। नहीं बताया।
ठीक है ना? नहीं बताया, हिंदू धर्म बताया।
मगर सुनिए तो एक 1 मिनट सुनिए तो। जी, जी, ये तो सुन ली
अच्छा ये सनातन आपको कौन बताया? आपका धर्म का नाम सनातन है, ये अब कौन बता रहा है आपको?
<clears throat> स- देखिए देखिए, मैंने ना किसी से दीक्षा लिया है, ना किसी के कोई मेरा गुरु नहीं है।
हुँ। हुँ।
ये मेरा जो सेल्फ स्टडी है या जो कि गुरुकुल का कॉन्सेप्ट पहले से ही खत्म हो चुका है। तो क्या हुआ है कि आजकल जो भी सर्च करता है वो इंटरनेट के ज़रिए ही सर्च करता है। तो मैंने अपने इंटरनेट के ज़रिए
नहीं, गुरुकुल गुरुकुल था कब भारत में? गुरुकुल आपने सर्च किया है कभी? भारत में इतने सारे विश्वविद्यालय मिल गए, भारत में कोई गुरुकुल का सबूत मिला है? एक सिंगल सबूत मिला है कि भारत में कोई गुरुकुल हुआ करता था? कोई पुरातत्व खुदाई से मिला हो कि हाँ, कोई गुरुकुल था? sindhughati sabhyta आपको मिल गई, sindhughati sabhyta तो बड़ी ईंट की थी, कंक्रीट की थी, मतलब कंक्रीट क्या है ईंट-ऊँट की तो पकी हुई ईंटें थी, बड़ी अच्छी-सी, वहाँ तो स्विमिंग पूल भी बना हुआ था बाकायदे, बड़ा-सा स्तूप भी बना हुआ था, इतनी विकसित सभ्यता थी, नाप-जोख के नालियाँ बनी हुई थी, रोड सड़क बने हुए थे, इतनी विकसित सभ्यता थी।
जी। <clears throat> हाँ।
तो इतनी विकसित सभ्यता जो है साढ़े 4000 साल पहले भारत में मौजूद थी। तो ये बताइए कि उसके बाद से ही तो गुरुकुल हुए होंगे ना, तो गुरुकुल का भी तो सबूत मिलना चाहिए जब साढ़े 4000 साल पहले का मिल गया तो। तो आपको गुरुकुल का एक सिंगल सबूत कहीं मिला है?
नहीं। देखिए, गुरुकुल का मतलब ये होता है कि कोई एक पहले के गुरुकुल वो थे जो मंदिरों में ही कार्य करते थे, जो भी मंदिरों में कार्य होता था, उसमें गुरुकुल चलते थे।
अच्छा। अच्छा।
जी, जैसे आप आज सुनिए तो।
अच्छा, भारत में सबसे मैं समझ गया आपकी बात को।
हाँ।
अच्छा, भारत में सबसे पुराना मंदिर कितना पुराना मिला है?
अ, मुझे तो इतनी जानकारी नहीं है, लेकिन मैंने बहुत से बात देखा हूँ कोणार्क सूर्य मंदिर, इसमें क्या होता था कि जब उस टाइम बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म साथ में एक साथ एग्ज़िस्ट करते थे।
हुँ।
यानी एक दोनों जैसे कि हमारे सुनिए तो जी, जी।
ए- एक मिनट 1 मिनट। ए- अभिषेक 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 प्राधी अभिषेक प्राधी 1 मिनट।
जी, पारदी पारदी।
आपने क्या आप पारदी, आप ब्राह्मण हैं?
नहीं, नहीं, मैं क्षत्रिय हूँ।
अच्छा, आप क्षत्रिय हैं, कोई बात नहीं।
जी।
अच्छा एक बात बताइए आप कि आपने कहा कि अ, कौन-सा मंदिर का नाम लिया आपने?
कोणार्क सूर्य मंदिर।
कोणार्क सूर्य मंदिर। तो आपका सबसे पुराना ग्रंथ कौन-सा है?
जी। अ, मुझे ग्रंथ के बारे में इतनी जानकारी नहीं क्योंकि मेरे को कोई बचपन से पढ़ाया नहीं गया ग्रंथों के बारे में।
तो आपका धर्म तो किसी न किसी ग्रंथ के आधार पर ज़रूर चलता होगा ना?
जी, जी, वेदों के आधार पर चलता है।
वेद आपने कभी पढ़ा है?
अ, मैंने वेद भी नहीं पढ़ा हूँ।
हुँ।
वेद नहीं पढ़ा हूँ मैंने। उ- जैसे ही को
कोई बात नहीं कोई बात नहीं। मैंने आपसे एक सवाल पूछा था, आपने कहा कि जो मंदिर होते थे उसी में गुरुकुल की पढ़ाई हो जाया करती थी। मैंने आपसे एक सवाल पूछा कि भारत का सबसे पुराना ओल्डेस्ट जो टेम्पल है, वो कौन-सा है? तो क्योंकि जब टेम्पल बने होंगे तभी आपका फिर गुरुकुल का कांसेप्ट आया होगा, इसका तो यही मतलब निकलेगा ना? क्यों?
नहीं, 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 वैसा नहीं मतलब निकलेगा।
जब टेम्पल टेम्पल से पहले क्या आपके गुरुकुल थे?
सर सर सुनिए तो।
हाँ, बोलिए ना आप बोलिए।
सर सर सुनिए, जैसे ही क्या होता है, आज मान के चलो आज स्कूल है स्कूल चल रहा है, तो इससे पहले जब स्कूल नहीं स्कूल नहीं था उससे पहले लोग शिक्षा देते थे, एक जगह चौपाई लगा के भी शिक्षा दी जाती थी पहले।
हुँ। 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 हुँ।
फिर धीरे-धीरे से कॉन्सेप्ट मंदिरों पे आया, जैसे स्कूलों पे आ रहा है कॉन्सेप्ट वैसे मंदिरों पे धीरे-धीरे शिक्षा देने लगे।
अच्छा। म- मतलब आप अच्छा, अच्छा एक चीज़ बताइए आप कि जब कोई जो आप एक कल्पना आप कहे हैं कि अ, मंदिर था, मंदिर से पहले भी शिक्षा देते थे, तो ज़रा एक बात बताइए कि सबूत तो होगा ना कि उससे पहले वो शिक्षा देते थे?
जी। जी।
इसका तो सबूत होगा ना?
अच्छा ये तो बात जैसे जैसे कि अपन किसी कोई ज़- ज़मीन पे खेती करते हैं, तो एक फसल को अगर बोए तो लगातार किसी 4 फसल को बो दोगे आप तो वो इसके चा- पिछले 3 बार ये 3 फसलों के पहले कौन-सी फसल बोए थे इसकी जानकारी आप नहीं लगा सक-
हुँ। हुँ। अच्छा, sindhughati sabhyta पर कितनी फसल बोई गई?
सन- sindhughati sabhyta तो ऐसा है कि वो बोले तो उसका कोई मतल- उसका कोई निशान ही नहीं बचा, बस कुछ प्र- प्रतीक चिन्ह मिले हैं, लेकिन आज भी कन्फर्मेशन नहीं हुआ कि ये किस सब किस सभ्यता से जुड़ा था, ये कुछ अलग ही सभ्यता बता दी गई है इसको, सिंधु सभ्यता को।
हुँ। हुँ। बताइए, बताइए कहाँ से आप पढ़ के आए हैं?
अगर सिंधु सभ्यता अगर सिंधु सभ्यता जुड़ी सुनिए तो कहाँ से नहीं है सर खु- खुद से नॉलेज भी लेना पड़ता है।
<chuckles> कहाँ से? हुँ। हाँ, बोलिए। हुँ, हुँ।
जो अपने जो ऑनलाइन सिस्टम दिया जी, जी।
अच्छा, अच्छा, ओके। हुँ, हुँ। पढ़िए, बोलिए, बोलिए।
तो क्या होता है कि जो सिंधु सभ्यता है, सिंधु सभ्यता में जो अ, नाली की प्रणाली चल रही है, वो नाली की प्रणाली तो उस टाइम आज के 5000 साल पहले चालू थी।
हुँ।
लेकिन 5000 से आज तक का इतिहास उठा लो, अमेरिका तक का इतिहास उठा लो, किसी ने इस तरह की नालियों को ये वो क्या कहते हैं संचलन नहीं किया। इसका मतलब था कि वो जो सभ्यता थी उस टाइम में कुछ कुछ कारणों के कारण वो सभ्यता वहीं पे समाप्त हो गई।
हुँ। मतलब आपके ऋषि-मुनि आपके ऋषि-मुनि नहीं जानते थे आपके ऋषि-मुनि नहीं जानते थे, आप ये कहना चाह रहे हैं?
नहीं, नहीं। जी, जी।
हैं?
जी।
बताइए मतलब भारत में एक ऐसी सभ्यता थी जो आपके ऋषि-मुनियों से भी पहले थी। तो वहाँ पे तो स्वास्तिक मिलता था। वहाँ पे हाँ, तो वो फिर स्वास्तिक किसका था?
हाँ, तो मिलता था ना।
आपके ऋषि-मुनि तो जानते नहीं थे, फिर ये स्वास्तिक किसका था?
देखिए देखिए मैं आ मैं सबसे न- नहीं।
जो स- sindhughatisabhyta मिल रहे थे और वहाँ पे sindhughati sabhyta में सु- आप सुन लीजिए ना, आपने तो अपनी बात रख ली ना, तब मेरी ही बात सुनिए।
जी, जी। जी।
सुन लीजिए ध्यान से, पहले तो आपको ये दिखाता हूँ, ये यूनेस्को है, जब आप सर्च करेंगे ओल्डेस्ट टेम्पल इन इंडिया तो आपको आएगा महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स एट बोधगया।
जी, जी।
नाम सुना है आपने इसका?
जी, बोधगया का नाम सुना हूँ।
हुँ। किसका ये टेम्पल है?
भगवान बुद्ध का।
भगवान बुद्ध का। तो सबसे पुराना टेम्पल तो बुद्धिस्ट का बनता था, यानी कि पढ़ाई तो बुद्धिस्ट की होती होगी। अच्छा, नालंदा महाविहार का नाम सुना है आपने?
जी, सुनिए सुने हैं सर।
वो किसका था नालंदा महाविहार? नालंदा महाविहार किसका था?
भगवान बुद्ध ही का था।
बुद्ध का। तक्षशिला?
तो क्या सुनते हो रे? तक्षशिला भी भगवान बुद्ध का ही था।
हुँ।
भगवान बुद्ध का।
अच्छा, तेलहरा, विक्रमशिला ये सब किसका था? वडनगर, अवंतिका ये सब किसका था?
अब अबे शांत रहिए थोड़ा 1 मिनट रुकना सर।
हुँ।
ये सब आपकी आपकी बात सही है लेकिन मैं इनके बारे में इतना रिसर्च नहीं कर रहा हूँ।
तो तो नहीं रिसर्च कर रहे हैं तो आप सुन लीजिए अच्छे से, जब आप आए ही हैं, चर्चा कर ही रहे हैं तो मेरी भी बात सुन लीजिए।
जी।
ये सारे बुद्धिस्ट महाविहार थे और ज़मीन खोद-खोद के इनके सबूत निकल रहे हैं।
जी।
इनके ऊपर घर बना-बना के ब्राह्मण जो हैं बैठे हुए थे।
जी।
कनिंघम महोदय ने जो है ना पैसा इकट्ठा किए और पैसा इकट्ठा कर कर के हटाए हैं वहाँ से और इन लोगों को और तब उसके नीचे से लेयर निकली है बुद्धिज़्म की। आप जो बोल रहे थे ना खेती के ऊपर 4 खेती कोई कर देगा तो अ, कैसे मिलेगा? भाई घर के ऊपर 4 घर भी आप बना लेंगे ना तो भी उसके नीचे का लेयर मिल जाता है।
जी।
यही पुरातत्व कहलाता है। तो भारत में जिसका यूनिवर्सिटी था, जिसके स्कूल थे, उसको कागज़ पे या व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे नहीं सबूत मिल रहा, उसका ज़मीन खोदने पर सबूत मिल रहा है।
हुँ।
ये टेम्पल भी जो आप कह रहे हैं, ये टेम्पल भी बुद्धिस्ट ने ही बनवाना शुरू किया था।
जी, जी।
जितने भारत के पुराने टेम्पल हैं, वो बुद्धिस्ट के हैं। आपके ब्राह्मणिज़्म का एक सिंगल सबूत तक नहीं है। अब एक बात बताइए, वेदों की भाषा क्या थी?
मैंने आपका ये वेदों की भाषा वाला सुना हूँ कि सबसे पहले जो आपने बताया था कि वेदों अ, आपने कुछ बताए थे वेदों की भाषा इससे पहले इससे पहले कोई और दूसरी भाषा थी आपने बताए थे, सुना था मैंने।
क्या थी? वेदों की भाषा क्या थी?
लेकिन देखिए वो अ, जैसे कि अ
आप व- आपका धर्म सुनिए, आपका जो ग्रंथ होगा वो आपकी ही भाषा में होगा ना या फ्रेंच में या स्पेनिश में होगा? बताइए, किसमें होगा?
नहीं, नहीं। आप हमारी भाषा में, संस्कृत भाषा में होगा।
आप आपकी संस्कृत भाषा में। तो ये बताइए कि वेदों की भाषा क्या थी?
संस्कृत संस्कृत थी सर।
संस्कृत संस्कृत थी।
जी।
तो एक बात बताइए कि वेदों की भाषा संस्कृत थी, तो संस्कृत भारतीयों को आती थी? आम जनमानस को संस्कृत आती थी?
अ कुछ जिसको पढ़ने में रुचि थी वो पढ़ता था।
कैसे, कहाँ पे पढ़ता था? यही तो पूछ रहा हूँ मैं, क्योंकि जितने यूनिवर्सिटी मिले भारत में पढ़ने-लिखने के, वो तो सारे बुद्धिस्ट के निकल गए, आपका तो एक भी कुछ नहीं मिला। तो जिस किसको रुचि थी या कहाँ पे पढ़ने जाता था?
तो 1 मिनट सुनिए तो, आपने जो भी जैसे जो दस्तावेज़ है जो मैंने देखा नहीं है, जैसे बुद्धिस्ट कोई कोई कैसे कह सकता है बुद्धिस्ट के थे? क्या हो सकता है कि इससे पहले कोई दूसरी यूनिवर्सिटी थी और बुद्धिस्ट बना दी गई हो?
अभिषेक एक काम कीजिए, आप तैयार होके आया कीजिए।
जी।
आपने नहीं देखा है इसका मतलब ये थोड़ा है कि आप जिससे डिबेट कर रहे हैं उसने नहीं देखा है। आप तैयार होके आइए ना।
जी, सुन
जब आप कहीं पे बात करते हैं, डिबेट करते हैं, तो डिबेट करने पर जब आपके पास अगर किसी चीज़ का सबूत नहीं है, तो ये आपकी गलती मानी जाती है कि आप उस चीज़ से अ, अपरिचित हैं। ये नहीं कि आप नहीं जानते हैं इसीलिए वो जो सामने वाला जानता है, वो जो तथ्य प्रस्तुत कर रहा है वो गलत हो जाएगा, आपके न जाने से नहीं, वो सही रहेगा। आप नहीं जानते हैं ये आपकी कमी मानी जाएगी। तो भारत से जितनी यूनिवर्सिटीज मिली हैं सब बुद्धिस्ट की मिली हैं। अगर ब्राह्मणिकल सिस्टम की एक सिंगल यूनिवर्सिटी मिली होती तो ये अपने धर्म ग्रंथ में उस यूनिवर्सिटीज का नाम बताए होते। अच्छा, अब एक बात बताइए, आज से हजार साल पहले कौन सी लिपि चलती थी भारत में? सम्राट अशोक किस लिपि में लिखवाते थे अपने शिलालेख?
अ, नहीं पता सर इसके बारे में।
अच्छा, गुप्त वंश जो है तीसरी चौथी पांचवी सदी का गुप्त वंश, वो किस लिपि में लिखवाता था?
उसके बारे में भी जानकारी नहीं सर।
मैं आपको बता देता हूँ।
जी।
उस समय चलती थी धम्म लिपि, जिसको कि बम्भी लिपि भी कहा जाता है, और उस लिपि का नाम जो है किसी को पता तक नहीं था। वो जो लिपि होती है उसको कोई पढ़ नहीं पाता था। भारत में आधुनिक जो मॉडर्न भारत है उसमें पहली बार उसको फ्लीट पढ़ता है 1817 में। पढ़ के उसने बताया कि ये गुप्त वंश की लिपि है, गुप्ता लिपि है। फिर 1837 में सम्राट अशोक का अभिलेख पढ़ा जाता है और उसको बताया जाता है कि ये सम्राट अशोक की सम्राट अशोक नहीं, मौर्यंस लिपि है ये। तब वहां पे बताया जाता है। उस लिपि का नाम तब भी लोग नहीं जानते थे। फिर उसमें देखा गया कि उसको धम्म लिपि, धम्म लिपि, धम्म लिपि कहा जा रहा है, तब उसको लोग धम्म लिपि कहने लगे। फिर एक किताब मिली ललित विस्तर बुद्धिज्म की, और उसमें चौसठ लिपियों का नाम दिया गया था। उस चौसठ लिपि में से बम्भी लिपि का भी नाम था। तो उस बम्भी लिपि उठा के फिर कहा गया कि ये लिपि जो है हम इसको बम्भी लिपि भी कह सकते हैं। अब क्या किया कुछ लोगों ने, उस बम्भी को हिंदी में ब्राह्मी कहना शुरू कर दिया। तो जरा सोचिए, जिनको हजार साल पहले भारत के क्या राजा लिखते पढ़ते थे, क्या वो लोग लिपि, कौन सी लिपि प्रयोग करते थे, उसकी जानकारी आपके किसी भी ब्राह्मण को नहीं थी, न वो पढ़ना लिखना आता था। कहाँ था भारत में उस समय? पूरे भारत में इतने सारे सम्राट हुए, सबके शिलालेख मिल गए, सब लिख रहे थे, पढ़ रहे थे, सब बुद्धा की बात कर रहे थे, बुद्ध की मूर्तियां जमीन से निकल रही हैं, बुद्ध के विश्वविद्यालय निकल रहे हैं, विदेश से स्कॉलर आके बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी से पढ़ पढ़ के जा रहे हैं, हर जगह। आपके ब्राह्मण कहाँ थे भाई? अगर उस समय होते तो उनको नाम तो कम से कम पता होता ना कि हाँ भाई ये नाम की भी लिपि चलती थी, हमारे पूर्वज भी उस समय इसमें लिखते होंगे।
आप अभिषेक आज की डेट में मोबाइल आया है, मोबाइल आया है ना? तो कोई कोई कहेगा कि ये मोबाइल जो है कोई रिक्शा चलाता है वो इस्तेमाल नहीं कर सकता, सिर्फ़ जो है जो कंप्यूटर चलाता है वही इस्तेमाल करेगा।
जी, जी।
बताइए, ऐसा कोई कहेगा? या ये मोबाइल जो है सिर्फ़ ईसाई इस्तेमाल करेंगे, मुस्लिम और जिसको आप हिंदू कह रहे हैं वो इस्तेमाल नहीं करेंगे, ऐसा हो सकता है? बताइए।
नहीं, नहीं, सब इस्तेमाल करेंगे।
तो उसी तरह से जब जब लिपि आई तो उस लिपि का उपयोग सबने किया होगा ना।
तो
जब जैन वाले भी पाली लिखते थे, धम्म लिपि का प्रयोग करते थे, बुद्धिस्ट भी करते थे, तो आपका ब्राह्मणिकल सिस्टम कहाँ था जिसको ना उस लिपि की जानकारी थी, ना उस भाषा में कभी लिखा था कहाँ पे वो?
तो तो स- ए- सुनिए तो सर 1 मिनट, मैं ये और ये जानना चाहता था आपसे कि मेरी जो मैंने किसी से दीक्षा नहीं लिया, मैंने किसी से जानकारी लिया, मैं अपने खुद से रिसर्च करता हूँ, जितना मिल सके उतनी ज्ञान प्राप्त करता हूँ।
हुँ, हुँ, बोलिए। हुँ।
बाकी जैसे आप जैसे मिल गए तो वो ज्ञान दे देते हैं कुछ।
हुँ।
तो मैंने कुछ अ, प- ऐसे मैंने सर्च करा था गूगल में उस हिसाब से भगवान जो बुद्ध थे, वो किस वजह से अ, उन्होंने अलग समाज से अपना खुद का कार्यस्थल चालू किया कि यहाँ पे बहुत बलि प्रथा चलती है, यानी जो पशुओं के साथ है गलत व्यवहार होता है, लोगों के साथ गलत होता है, छुआछूत का बहुत वो अलग-अलग सिस्टम चलता है, इसलिए भगवान बुद्ध ने एक अपना अलग पथ निर्धारित किए और अपना ज्ञान बाँटना चालू किए।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
ये बात को आप मानते हो ना?
हाँ, बोलिए, पूरी बात रख लीजिए आप अपना।
<clears throat> तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने गूगल के अ, अकॉर्डिंग सर्च करा था तो भगवान बुद्ध जो जिसमें क्या हिंदू ध- ये हिंदू जो धर्म है उसमें अलग-अलग शाखा है, जैसे एक शिव पूजा करने वाले, एक विष्णु पूजा करने वाले, एक नौ दुर्गा पूजा करने वाली। तो उसके उसकी शाखा से भगवान बुद्ध आए थे, ये जानकारी मिली मुझे। उन्होंने अ, अपने राज्य से हाँ जी।
देखें, जब अच्छा एक बात बताइए, अभी भारत में सारा पैसा कौन से वर्ग के पास है?
जी।
ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। इसमें पैसा कौन से वर्ग के पास है?
इसका ये जानकारी नहीं मुझे, जो जिसकी जो हैसियत है वो कमा रहा है उस हिसाब से।
अच्छा, भारत के जो टॉप 10 जो धनीपति हैं, उसमें से कितने शूद्र में से आते हैं या अंत्यज में से आते हैं?
अब मैं देखो मेरे को मैं कभी जाति व्यवस्था में गया ही नहीं हूँ आज तक, इसलिए मुझे इसके बारे में जान नहीं, नहीं।
अच्छा, जाति व्यवस्था में आप नहीं गए हैं, तो आप क्षत्रिय कैसे बन गए? आप जाति व्यवस्था में नहीं गए तो आप क्षत्रिय कैसे बन गए थे?
अब अब देखो पू- अप- अपने पिछले जो भी अ, दादा परदादा थे उनके उनके अनुसार चल रहे हैं अपन।
अच्छा, आपके धर्म ग्रंथ में अच्छा, आपके धर्म ग्रंथ में क्षत्रियों की उत्पत्ति कैसे बताई गई है महाभारत में, पढ़ा है आपने?
उन्होंने वो अब जैसे कि क्षत्रिय लिखते हैं। नहीं, नहीं, वो भी नहीं पढ़ा मैंने।
अच्छा, वो भी नहीं पढ़ा है। चलिए वही मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बार वो भी जान लीजिए क्योंकि आपको कोई बताएगा नहीं ना।
जी। जी।
जब आप धर्म ग्रंथ की बात कर ही रहे हैं, तो अच्छी तरह से देख ही लीजिए, वो जानना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप नहीं जानेंगे तो कैसे पता चलेगा? हुँ, आप यहाँ पे चैनल को रेगुलर नहीं देखते क्या?
नहीं सर, मैं रेगुलर लेता मेरे को टाइम मिलता है। मेरा क्या है इलेक्ट्रॉनिक शॉप है तो मैं थोड़ा इलेक्ट्रॉनिक अपना काम करता हूँ। जैसे आज मैं बैठा था, थोड़ा खाली टाइम था, लाइट गोल थी घर के पास, तो मैंने कहा देखता हूँ आपका चैनल सब्सक्राइब था तो मुझे नोटिफ़िकेशन आई, तो मैं चेक कर रहा था।
अच्छा। हुँ, हुँ। अच्छा, अच्छा कोई बात नहीं।
फिर जॉइन हुआ मैं।
हम आप हम आपको आज महाभारत पढ़ाते हैं।
महाभारत पढ़ लीजिए, फिर आपको पता चल जाएगा कि क्या सही है। ये महाभारत का गीता प्रेस गोरखपुर आप निकालिए, गीता प्रेस गोरखपुर का आदि पर्व पहला ही 6 खंड है, पहला ही खंड का 64 चैप्टर, जो चैप्टर का नाम आप पढ़ सकते हैं क्या लिखा है? यहाँ पे हाइलाइटेड किया गया है बोल्ड।
अ, छोटे अक्षर दिख रहे हैं सर, बहुत छोटे दिख रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है।
नहीं, नहीं, यहाँ कोई बात नहीं, यहाँ पे ऊपर ऊपर जहाँ चतुष्षष्टि तमो अध्याय लिखा हुआ है, उसके नीचे।
हाँ जी, ब्राह्मणों द्वारा क्षत्रिय वंश की उत्पत्ति और वृद्धि तथा हाँ जी।
हुँ, हुँ। कोई बात नहीं, कोई बात कोई बात नहीं, बस बस, बस बस। यहाँ लिखा है ब्राह्मणों द्वारा क्षत्रिय वंश की उत्पत्ति। अब ये चीज़ जो है कोई मैं नहीं लिखा हूँ या कोई गैर ब्राह्मण नहीं लिखा या कोई क्षत्रिय नहीं लिखा। ये आपके जो लोग कहते हैं कि जिस धर्म को ढो रहे थे उन्होंने खुद लिखा है, गीता प्रेस गोरखपुर से।
जी।
अब इसका जो है तीसरा श्लोक पढ़िए आप, चौथा श्लोक पढ़िए, चौथा और पांचवा का जो हाइलाइटेड है वो पढ़ दीजिए।
पुस्तकालय समझ नहीं, पुस्तकालय में जन्म गिनिंदन परशुरामे। आप पढ़िए ना, मुझे थोड़ी संस्कृत कम आती है, अभी हिंदी का ज्यादा होता है।
नहीं, नहीं, मैं मैं हिंदी बोल रहा हूँ, हिंदी वाला पढ़िए।
हिंदी, अच्छा।
4-5 तो हाँ, हिंदी वाला पढ़िए।
एक मिनट पढ़ रहा हूँ। इसकी बार पृथ्वी को छतरी रहित करके उत्तम पर्वत महेंद्र पर तपस्या की थी उस समय जब, अच्छा ये तो उनके बारे में परशुराम।
हाँ, परशुराम है, यहाँ लिखा है, पूर्व काल में जमदग्नि नंदन परशुराम ने 21 बार पृथ्वी को क्षत्रिय रहित करके, क्या लिखते हैं?
हाँ। जी।
21 बार पृथ्वी को क्षत्रिय रहित करके। आप बता रहे थे कि आप क्षत्रिय हैं, लेकिन ये तो लिख रहे हैं कि 21 बार पृथ्वी से क्षत्रिय रहित कर दिए। उसके बाद से उत्तम पर्वत महेंद्र पर तपस्या की थी। उस समय जब भृगुनंदन ने इस लोक को क्षत्रिय शून्य कर दिया था। अब ये कह रहा है कि भृगुनंदन जो है, मतलब कि परशुराम, इस लोक को क्षत्रिय शून्य, क्षत्रिय शून्य मतलब कोई भी क्षत्रिय नहीं बचा, जीरो कर दिया था।
जी।
उसके आगे लिखते हैं क्षत्रिय नारियों ने पुत्र की अभिलाषा से ब्राह्मणों की शरण ग्रहण की थी। तो इसका क्या मतलब हुआ, आप बता सकते हैं मुझे?
का मतलब ये हुआ कि अ, जो परशुराम थे जो पंडित थे, उन्होंने पहले तो पूरे जितने भी पुरुष थे सबको खत्म कर दिए।
हम्म हम्म।
और फिर उनके द्वारा फिर पुत्रों की उत्पत्ति की गई।
हम्म, यहाँ पे क्षत्रिय नारियों ने पुत्र की अभिलाषा से ब्राह्मणों की शरण ग्रहण की, ये लिखा हुआ है।
जी जी। हाँ हाँ, मैं समझ गया।
तो अच्छा, इसके आगे, हाँ, इसके आगे 7 8 9 का नीचे हिंदी फिर से लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ देंगे? हिंदी जो हाईलाइटेड है।
हाँ हाँ। राजन उन शास्त्रियों क्षत्राणियों ब्राह्मणों से गर्भ धारण की और पुनः क्षत्रिय कुलीय वृद्धि के लिए अत्यंत बलवती क्षत्रिय कुमारों द्वारा कुमारी जन्म दिया।
हम्म।
इस प्रकार तपस्वी क्षत्रिय द्वारा धर्म पूर्वक उत्पत्ति दी। हाँ, समझ गया मैं, समझ गया समझ गया।
हुँ। समझ गए ना? तो अब एक बात बताइए, भारत में परशुराम का कोई सबूत मिला है?
जी। नहीं।
अच्छा, किसी राजा का सबूत मिला है जिसने अपने को लिखवाया है कि मैं क्षत्रिय राजा हूँ? किसी भी राजा का?
क्लियर नहीं, नहीं।
अच्छा, छत्रपति शिवाजी ने कहीं लिखवाया है कि वो क्षत्रिय राजा है? उन्होंने तो अपने को छत्रपति लिखवाया। उन्होंने ये नहीं लिखवाया कि मैं क्षत्रिय राजा और उनको ब्राह्मणिकल सिस्टम ने उनको क्षत्रिय मानने से इनकार कर दिया। उनको जो है अ, उनका तो राज्याभिषेक तक नहीं कर रहे थे, बताइए। तो ये बताइए कि भारत में फिर क्षत्रिय थे कहाँ पे? कौन थे? आप कहाँ से क्षत्रिय हैं? जी, और अगर आप क्षत्रिय हैं तो अगर आप क्षत्रिय हैं, तो भाई आपका ये धर्म फिर था कहाँ पे?
<clears throat> हाँ।
इसके सबूत क्यों नहीं मिल रहा है? जबकि जो भारत में बुद्धिज़्म नहीं था अंग्रेज़ के समय में, लेकिन ज़मीन खोदा गया तो पूरा बुद्धिज़्म बुद्धिज़्म निकल रहा है। जैसे इजिप्ट में जाएँगे मिस्र में, आज वहाँ पूरे मुस्लिम हैं, लेकिन जब ज़मीन खोदा गया या वहाँ पे चीज़ें निकली तो देखा गया कि वहाँ तो मिस्र के पिरामिड है, वहाँ तो उसके पहले कोई और सभ्यता थी। भारत में भी ज़मीन खोदा गया तो देखा जा रहा है कि यहाँ तो कोई और सभ्यता थी, बुद्धिज़्म की सारी चीज़ें मिल रही हैं।
जी, जी। अ
आपकी क्यों नहीं मिल रही है, अगर आपकी ये सारी चीज़ें थी तो?
जैसे कि आप
हुँ।
नहीं, सुनिए तो, जैसे कि आपके अकॉर्डिंग जो उम, जो ब्राह्मणों द्वारा किया गया कार्य कितने वर्ष पुराना होगा आपके अकॉर्डिंग?
हुँ। जो जब जो काम करेगा ना उसका सबूत मिल जाएगा।
जो
जब जो काम करेगा उसका सबूत मिल जाएगा, समझ रहे हैं?
हाँ। नहीं, मैं इस हाँ, हाँ। आप आपके हिसाब से कितने वर्ष पुरानी बात हो सकती है कि ये सब जो भी लिखित प्रमाणों को अलग तरीके से बनाया?
अच्छा अच्छा एक बात बताइए कि भारत में आज जो अपने को क्षत्रिय कहते हैं, वो कौन-कौन सी जाति आती है? कौन-कौन सी जाति अपने को क्षत्रिय कहती है?
क्षत्रिय पवार समाज।
पवार, आप महाराष्ट्रियन हैं?
नहीं, नहीं, मैं मध्य प्रदेश से हूँ।
तो पवार वही ना मराठी परमार वंश से।
परमार परमार व परमार वंश से।
तो एक बात बताइए कि आपका इतिहास कितना पुराना है?
जी।
आपको याद है कितने साल पहले परमार वंश आया, परमार वंश की स्थापना कब हुई?
नहीं, नहीं।
ये आपको याद है? नहीं पता है ना?
नहीं, नहीं पता।
मध्य प्रदेश जो है वो बुद्धिज़्म का गढ़ रहा है। मध्य प्रदेश की ज़मीन से जहाँ आप खोदोगे बुद्ध ही बुद्ध मिले हैं, सबसे ज़्यादा लेकिन एक भी ज़मीन से ज़मीन से एक भी राम नहीं मिले, एक भी कृष्ण नहीं मिले, एक भी दुर्गा काली नहीं मिली, ब्रह्मा, विष्णु, महेश नहीं मिले।
तो सुनिए नहीं, सुनिए तो हाँ, मैं समझ रहा हूँ आप सुनिए तो जैसे कि जैसे ये जो कार्यकाल चला होगा जी, बोलिए।
हाँ, बोलिए ना। बोलिए। हुँ। अच्छा, आपके सीधी-सी कॉमन सी बात है जिसको आप बार-बार इग्नोर कर रहे हैं। मान लीजिए आप जिस जगह पे तो सुनिए, आप जिस क्षेत्र में रहते हैं, उस क्षेत्र के चारों बगल बुद्धिज़्म की चीज़ें मिल रही हैं।
नहीं, मैं इग्नोर नहीं कर रहा।
तो आज से जितने साल पहले की मिल रही हैं, हज़ार साल पहले की मिल रही हैं, तो हज़ार साल पहले की लिपि ब्राह्मणों को पढ़ने नहीं आती। तो एक चीज़ आप ये नहीं समझ में आ रहा है कि उस क्षेत्र में हज़ार साल पहले जितने लोग रहते थे, वो बुद्ध को ही मानते होंगे तभी उनकी सभ्यता मिल रही है और तभी उन लोगों की सभ्यता मिट गई है जिसको आप पढ़ नहीं पा रहे हैं। बोलिए, ऐसा आपको नहीं लग रहा है?
में देखिए तकरीबन हज़ार साल पुराना मंदिर है, मेरे साइड में ही है बस।
हज़ार साल पुराना कौन-सा कौन-सा मंदिर है?
हज़ार उसको तो काली जी का मंदिर कहते हैं।
बताइए।
काली जी का मंदिर कहते हैं।
आष्टा आप गूगल में सर्च गूगल में सर्च करोगे आप तो हजार
दिखाइए, दे बताइए, मंदिर का नाम बताइए मंदिर का नाम बताइए।
मंदिर का नाम आष्टा काली मंदिर, सिवनी, मध्य प्रदेश।
अष्टाकालीन मंदिर सिवनी।
मंदिर, मध्य प्रदेश। तकरीबन आठ आठ सौ से हजार साल के बीच का टाइम है ऐसा कुछ।
अभी पता चल जाएगा, आपके इस नाम से तो कोई मंदिर ही नहीं आ रहा है।
जी।
अष्टकाली?
आप एक मिनट अष्टकाली हाँ, अष्टकाली आष्टा A A S T A Ashta Seoni Madhya Pradesh.
हाँ। बहुत बढ़िया, ये तो अष्टाकाली मंदिर देख के ही लग रहा है कि बुद्धिस्ट आर्किटेक्ट है।
अब मैं बता रहा हूँ ना आपको, मैं तो वहाँ पे आमने-सामने रहता हूँ, मैंने मेरे आप आप अशोक चक्र दिखाएँगे ऊपर बताएँ।
अब अब ये देखिए ये देखिए कोई को अब अशोक चक्र नहीं, ये देखिए ना ये, ये देखिए ये, यही है ना?
दिखा फ़ोटो दिखाइए। जी, जी, यही है।
नहीं दिख रहा है? यही है ना? अच्छा इसका जो आर्किटेक्ट है, ये सेम आर्किटेक्ट आपने बोधगया टेम्पल देखा है?
दिख रहा है दिख रहा है। नहीं।
अभी जब मैंने खोला था बोधगया टेम्पल का, उसका आर्किटेक्ट आपने नहीं देखा? चलिए वो वो भी खोल देता हूँ, उसका भी देख लीजिए।
नहीं।
ये पूरा आर्किटेक्ट बुद्धिज़्म की जो शैली है, उसी को आप लोग जो हैं क्या किए हैं, उठा-उठा के अपना-अपना मंदिर दिखाने की कोशिश करते हैं। अब महाबोधि टेम्पल को देखिए ध्यान से, ये देखिए, पूरा वही शैली और इस शैली में जो छोटे-छोटे अगल-बगल के हैं, यहाँ पे, पूरा अगल-बगल जो छोटे-छोटे हैं, उनको भी आप देख लीजिए, पूरा वही शैली आपको मिलेगी। इसी शैली के भीतर जो है आप बुद्ध को पहले बुद्धिज़्म की ये थी, इसको उठा के इसके भीतर आप लोग जो हैं कोई-कोई मूर्ति बना के अष्टकाली का बता दीजिए या किसी का बता दीजिए।
सुनिए तो सुनिए तो।
आप पहले मेरी बात सुन लीजिए।
नहीं, मैं समझ गया, आपका कहना समझ गया जो डिज़ाइन चल रहा है मंदिर का, उस प्रकार से ये भी डिज़ाइन मंदिर बना है और आपका कहने का मतलब ये है कि इसी इसी मंदिर को मॉडिफ़ाई कर दिए।
अच्छा। हुँ। हुँ। नहीं, डिज़ाइन नहीं, सुनिए हज़ार अगर हज़ार साल पहले नहीं मॉडिफ़ाई नहीं कर दिए हैं।
जी।
आप लोग क्या किए हो बुद्धिज़्म की ही सारे सबूत मिले हैं, आपका कुछ नहीं मिला है।
जी।
आप उसकी मूर्ति नहीं दिखाते हो, आप उसकी मूर्ति तक नहीं दिख हाँ, बोलिए ना, बोलिए।
जी। एक मिनट सुनिए तो, मैं बता रहा हूँ ना आपको। वही बताना चाह रहा था मैं।
बोलिए।
जो मंदिर की जो ग्री- गर्भगृह कहते हैं, जो अंदर का जो अ, पोर्शन बना हुआ है, वहाँ से एक ब- शिवलिंग से जल निकाय की पूरी प्रणाली बनी हुई है, जो मंदिर के पूरे अंदर से पूरी बनी हुई है और अंदर ही अंदर बाहर निकलती है, पानी का।
हुँ, बोलिए। हुँ। हुँ। हुँ।
तो वो अगर उसको अगर मान के चलो मंदिर के पहले ही बनाएँगे, तो तो मंदिर ही अ, मंदिर के पहले ही बना होगा, नहीं तो बाद में बनाएँगे तो तो मंदिर ढह जाएगा।
हुँ। हुँ। तो वही तो बोल रहा हूँ ना, पानी की निकासी जो है और पानी से रिलेटेड घंटा बनाना, उसका समय ज्ञान करना, ये सारा जो है बुद्धिज़्म की शिल्पकला है ये। पूरा का पूरा ये जो चीज़ है आप स्टडी नहीं किया ना, आप गूगल से खोजते हैं चीज़ों को इसीलिए आपको नहीं पता है।
जी।
आप अ, आज का सुने हैं शुरू का प्रेज़ेंटेशन सुना है आपने? शुरू के 1 घंटे का प्रेज़ेंटेशन नहीं सुना ना?
नहीं, नहीं।
आप उसको सुनिए।
नहीं, नहीं सुना।
Science Journey पे एक वीडियो डालूँगा महाबोधि टेम्पल का, उसको भी आप सुनिएगा, ठीक है?
और और जी जी।
कल दोपहर में, कल नहीं तो परसों डालूँगा दोपहर में, उसको सुनिएगा महाबोधि टेम्पल का, 1 घंटा का वो भी रहेगा कम से कम, उसमें आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि किसको, कब, कैसे या किस तरह से कब्जा किया गया है।
जी।
ए टू जेड आपका पूरा पिक्चर क्लियर हो जाएगा।
वो
अभी एक चीज देख लीजिए कि आप 1000 साल के अंदर मंदिर बता रहे हैं, जबकि भारत में बुद्ध जो है 2600 साल पहले के सबूत मिल रहे हैं।
जी।
sindhughati sabhyta में जो आप बोल रहे थे ना अलग सभ्यता है, अलग सभ्यता नहीं है। sindhughati sabhyta में स्वास्तिक मिला, वही मौर्य काल में मिला, वही श- जब बुद्ध की अस्थियाँ दफन की गई उसमें भी मिला स्वास्तिक।
तो
जो उसमें बुल्स मिला वही सम्राट अशोक जो है बुल्स का प्रयोग करते हैं अपने स्तंभों पे। जो वहां पे लायन मिला, शेर मिला, उसका भी सम्राट अशोक प्रयोग करते हैं। तो वो सारी कनेक्टेड थी। वहां के ईंटों की जो साइज थी sindhughati sabhyta की, वो मौर्यन काल से मिलती जुलती है। वो सारे आपस में कनेक्टेड थे। वो दोनों सभ्यता को मिटा दिया गया और इन सभ्यताओं के ऊपर, बुद्धिज्म की सभ्यताओं के ऊपर आपका ब्राह्मणिज्म खड़ा है। चक्कर क्या है कि आप अपने को क्षत्रिय समझ लिए हैं, तो आप जब इस पूर्वाग्रह से बाहर निकल के भारत का एक्चुअल इतिहास देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि अगर दोनों भाई भाई हैं तो फिर महाभारत में ऐसे क्यों लिख रहा है कि क्षत्रिय की उत्पत्ति ऐसे कैसे हो गई, फिर मनुस्मृति में ऐसे कैसे लिख रहा है कि 10 साल का ब्राह्मण जो है 100 साल के क्षत्रिय का बाप है, हैं? बाप समझना चाहिए।
सुनिए तो सुनिए तो मनुष्य देखिए, जो जो सनातन धर्म है उसको ग्रंथों के हिसाब से माना जाता है।
सुन, सुन ही रहा हूँ। हाँ बोलिए ना। हम्म। आपका आपका सुनिए, आ, आपका सुनिए, आपका कोई सनातन धर्म नहीं है, सबसे पहली बात।
मनुष्य मनुस्मृति को ऐड नहीं किया जाता।
सनातन शब्द भी जो है ना, सनातन धर्म जो है वो भी आपने बुद्धिज्म से लिया है, समझ रहे हैं? ये बुद्धिज्म से लिया गया शब्द है।
जी।
आप धम्मपद पढ़ेंगे तो आपको ये सारा चीज मिल जाएगा। धम्मपद का यमक वग्गो आप पढ़िए, उसका पांचवा जो श्लोक है धम्मपद का, मैं दिखा भी देता हूं आपको, ये शेयर कर देता हूं आपको, देख लीजिए, आपको कंफ्यूजन न रहे। वो शब्द भी आपने बुद्धिज्म से लिया है। और एक चीज और, जिसका जहां पे होता है ना उसके सबूत मिलते हैं।
जी।
देखिए धम्मपद की पहला ही चैप्टर है यमक वग्गो, और इस यमक वग्गो का पहला चैप्टर का पांचवा जो सूत्र है, ये दूसरा, तीसरा, हाँ ये रहा पांचवा। इसको थोड़ा जूम कर देता हूं, दिख रहा है आपको?
जी।
पढ़ सकते हैं 5 नंबर?
अच्छा, यह इस लोक में कभी भी बैर वे बैर से बैर शांत नहीं होते, बल्कि अवैर से शांत होते हैं। यही सनातन धर्म है।
हाँ, तो ये बुद्धिज्म ने बताया है कि बैर से बैर शांत नहीं होते बल्कि अवैर से, यानी लड़ाई झगड़ा करने से कभी भी शांति नहीं होती है। ये सनातन धर्म है कि लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। तो बुद्धिज्म ने बताया कि लड़ाई झगड़ा नहीं करनी चाहिए, बैर से बैर शांत, इसको सनातन धर्म कहा गया, ये सनातन नियम बताया गया। लेकिन आपके ब्राह्मणिज्म में तो हर जगह वैर ही वैर है। राम को आप रावण से लड़ा दे रहे हैं, आप कभी कृष्ण को इतनी सारी कंस से लड़वा दे रहे हैं, आपके सारे अवतार ही हो रहे हैं लड़ाई झगड़ा करने के लिए। ज़रा बताइए इतने सारे 10 अवतार हुए, उसमें 10वाँ अवतार कल्कि अवतार किसकी हत्या के लिए हुआ था? ये आपको पता है?
नहीं
कल्कि अवतार जो है किसकी हत्या के लिए हुआ था? आपको नहीं जानकारी है।
नहीं पता।
अ, हाँ, तो यही कह रहा हूँ ना कि आपको दरअसल ना इन्फॉर्मेशन की कमी है इसीलिए आप नहीं समझ पा रहे हैं।
नहीं।
आप क्या कीजिए कल्कि पुराण पढ़िए, कल्कि पुराण का दूसरा अंश पढ़िए, दूसरे अंश का 7वाँ चैप्टर पढ़िए और जैसे आप 7वाँ चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसमें विष्णु जो है, वो कल्कि अवतार बन के आते हैं और अपने पिताजी से कहते हैं कि पिताजी अश्वमेध यज्ञ जो कर रहे हो रुको, अभी मैं जा रहा हूँ, थोड़ा अगल-बगल के लोगों को लूट के आता हूँ, जितने जो राजा हैं उन सबको लूट कर लेकर आता हूँ और उस धन से फिर वो करना अ, यज्ञ करना। समझ रहे हैं? ये आपका ये ये देख लीजिए, ये वो भी दिखा देता हूँ मैं, कल्कि पुराण का 7वाँ चैप्टर दूसरे अंश का, जाके पढ़ लीजिए, ये तो नेट पे अवेलेबल है, आप नेट से तो पढ़ रहे हैं।
जी।
दूसरा अंश का दूसरे अंश का 7वाँ और छठा चैप्टर ये पढ़िएगा, जाके पढ़ लीजिए, सारा क्लियर हो जाएगा। ये देख लीजिए, पहला ही सेंटेंस पढ़ लीजिए कि आपके विष्णु जो हैं किससे लड़ाई कर रहे हैं, पढ़ सकते हैं आप?
थोड़ा इसके बाद हथनी पर हमला कर, करने वाले शेर की भांति श्री विष्णु अवतार श्री कल्कि जी के जो कि पापों का नाश करने वाले हैं और सब्र पर विजय पाने वाले हैं ने उस बौद्ध सेना पर धावा बोल दिया। बुद्ध में युद्ध में जी।
अब अब बस बस, अब ठीक है, हो गया, हो गया, हो गया। अब एक बात बताइए कि श्री विष्णु जो हैं अवतार लिए कल्कि का, अ, हमला कर रहे हैं बौद्ध सेना पे, तो ये बताइए कि आपके विष्णु जो हैं पुराने कैसे हुए हैं? वो तो बौद्धों से लड़ने आ रहे हैं।
तो एक मिनट सुनिए तो सर।
तो आपका पूरा का पूरा धर्म ही सुन लीजिए, मेरी बात पूरी कंप्लीट होने दीजिए ना।
जी, जी।
आपका पूरा धर्म ही इस बात पे इजाद किया गया कि आप जो हैं बुद्धिस्ट को नष्ट कर सकें और नष्ट करने के बाद आप खड़ा हो सकें। इसीलिए आपके सारे धर्म ग्रंथों में बुद्धा का नाम आता है, लेकिन बुद्धिज़्म में कहीं भी आपके किसी भी वैदिक वैदिक धर्म का नाम नहीं आता है। समझ रहे हैं ना? यही कारण है। अब बोलिए क्या कहना चाह रहे थे?
जी।
बोलिए।
मैं ये कहना चाहता था कि जो आप सबूत दिखाते हैं ना अ, इससे पहले मैंने वीडियो देखा थी आपके कोई काउंटर किसी ने करा था, उनका नाम याद नहीं आ रहा है।
हुँ। हुँ।
तकरीबन मैंने 1 साल पहले 1 साल नहीं।
सु सु सुनिए सुनिए, किसी ने भी काउंटर किया हो, उससे हमको नहीं मतलब है। आप सबूत बताइए अगर आपके पास कोई सॉलिड सबूत है तो।
मेरी बात तो सुनिए।
कोई भी सॉलिड सबूत है। स सुन ही रहा हूँ, लेकिन आप सॉलिड सबूत ब- क्या बोल रहे हैं आप?
हाँ, तो मैं बात हाँ, हाँ, बता एक मेरी बात सुनिए, मैं स- अ, सबूत आप मेरे से बड़े हैं, आपको ज़्यादा ज्ञान है, लेकिन जो मैं बात देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ तो स- हाँ, सुनिए तो उन्होंने जैसे आपने बताए थे किसके बारे में कि जो ग- ग्रंथ में लिखा है कि अ, 4 वर्णों में बाँटा गया है धर्म को।
हुँ। नहीं, नहीं, आप सबूत दीजिए। हाँ, बोलिए, बोलिए। हुँ। हुँ।
तो जो शूद्र हैं, वैश्य हैं, ये सब कर्म के आधार पर थे।
हुँ।
तो आपने दिखाए थे कि कर्म हाँ, कर्म के आधार पे नहीं आपने बताए थे ये अ, जन्म के आधार पे पंडितों ने करे हैं।
अच्छा। हुँ।
लेकिन जो आपके साथ जो डिबेट कर रहे थे उन्होंने बताए थे कि आपने जो अलग जो पर्ची निकाले थे उसमें गलत लिखा हुआ था और उन्होंने जो निकाले उसमें गलत लिखा था।
हुँ। अच्छा, गलत लिखा हुआ था?
आप उसमें हाँ, आप उसमें पकड़ाई चले गए थे।
अच्छा। अच्छा, पकड़ाए चले गए थे।
जी।
भाई ये ये तो आप लगता है व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से अरे वीडियो सुनिए, डिबेट कहाँ हुई थी डिबेट कहाँ हुई थी डिबेट कहाँ हुई थी डिबेट कहाँ हुई थी डिबेट कहाँ हुई थी?
जी, जी, वो वीडियो भी वो वो भी नहीं, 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 आपका वीडियो भी रखा है। आप ये वीडियो ये वीडियो ये वीडियो आपके चैनल में आपके चे-
तो मेरे चैनल पे मिनट बताइए कहाँ पे है? बता दीजिए कहाँ पे, कौन-से मिनट पे है?
मेरे को ये नहीं मैं आपको वीडियो दिखाऊँगा आपको वीडियो दिखाऊँगा मैं।
भाई आप ए- एक 1 मिनट वीडियो जब मेरे चैनल पे जब डिबेट हुई थी तो आप कहाँ से दिखाओगे?
हाँ।
मेरे चैनल पे बताओ ना कहाँ पे है? हम मुझे पता नहीं है आप लोग कैसे चेरी पिकिंग करके बनाते हो। अभी खोल के दिखाऊँगा वही श्लोक यहीं पे खोल के दिखाऊँगा। आप लोगों की औकात क्या है कि यहाँ पे आते हो, किताब खुलती है पूरी तरह एक्सपोज़ हो जाते हो, फिर जाते हो फर्जी वीडियो बनाते हो और फर्जी वीडियो बना के बोलते हो कि गलत दिखा दिया। भाई यहाँ पे आप हो, आप बता दो ना डिबेट तो मेरे चैनल पे पड़ी होगी ना डिबेट। बता दो कौन से मिनट पे कहाँ पे अभी खोल के दिखा दूँगा और नहीं तो कहोगे तो अभी किताब खोल के दिखा दूँगा यहीं पे, यहीं किताब खोल के दिखाऊँगा मैं। अभी यहाँ पे आपके तो आप सब पे तो सब तो इ- सबूत दिखा दो ना मुझे, कहाँ पे हेरा-फेरी हुई है?
नहीं मगर आप जो शब्द शब्द में शब्द में हेरा-फेरी कर देते हो आप।
एक सबूत दिखा दो मुझे, सिंगल एक सबूत दिखा दो मुझे।
मैंने मैंने उस टाइम लाइव देखा था उसमें उसमें थी ना हेरा-फेरी जब मैंने देखा।
तो लाइव देखा था तो मुझे सबूत दिखा दो ना मुझे सबूत दिखा दो ना मुझे कहाँ पे हेरा-फेरी हुई है, दिखा दो मुझे।
अब अब मैं इतनी अब इतनी डिटेल रखता नहीं हूँ, इतनी डिटेल में रखता नहीं हूँ।
तो नहीं नहीं रखते नहीं रखते तो मैं दिखाता हूँ ना आपको, मैं दिखाता हूँ। पूरा किताब खोल के दिखा दूँगा ना मैं।
दिखाइए।
मैं किताब खोल के दिखा दूँगा, मेरे पास तो किताब पड़ी हुई है ना। आपका चक्कर क्या है आप लोगों का कि जब बुरी तरह से यहाँ एक्सपोज़ हो जाते हो तो आप लोग झूठ बोलते हो, झूठी वीडियो बनाते हो, चेरी पिकिंग नहीं आप कंबोडिया क्या?
नहीं सर, मैं तो कम- कंबोडिया क- मैंने
अरे मैं बोल रहा हूँ ना यहाँ पे आपकी पूरी पोल खुल गई।
मैंने कंबोडिया तक रिसर्च कर रखा हूँ सर। मैंने मैंने कंबोडिया तक ही रिसर्च करके रखा हूँ।
अरे कंबोडिया कंबो- कहाँ से कंबोडिया कंबोडिया अ, सुनिए कंबोडिया में कौन-सा धर्म है?
वहाँ पे भी बौद्ध धर्म
कौन-सा धर्म फ़ॉलो होता है कंबोडिया में?
बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म ने हिंदू धर्म को वहाँ से जी।
बौद्ध धर्म होता है ना? अरे बौद्ध धर्म सुनिए व्हाट्स- व्हाट्सएप वाली कहानी मत सुनाइए मुझे, व्हाट्सएप कहानी मत सुनाइए हिंदू धर्म। अभी आप सबूत तक नहीं दे पाए कि आपका हिंदू नाम का शब्द था प्राचीन काल में। भारत में आप सबूत नहीं दे पा रहे हैं। आपके धर्म ग्रंथ में समुद्र पार करना मना है। आपके धर्म में समुद्र पार करने पर गांधी को निकाल दिया गया था जाति से, तिलक को जाति से निकाल दिया गया था। दोनों ने प्रायश्चित किया तब जाति में वापस लौटे और आप कहानी बता रहे हैं कंबोडिया कंबोडिया, कंबोडिया बुद्धिस्ट देश है, कोई हिंदू नहीं है। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की कथा कहानी ब्राह्मणों की गपोड़ लिखी हुई चीज़ों को यहाँ मत बताइए। यहाँ अभी मनुस्मृति की बात की है, अभी खोल के दिखाता हूँ यहाँ पे। ये किताब है, दिख रहा है? दिख रहा है ये किताब?
मनुस्मृति को मानता ही नहीं हूँ सर मैं, वेदों में बताइए आप वेदों में।
तो फिर अच्छा वेदों में क्या बताए थे?
जी।
ज़रा बताएँ हमें, बताएँ क्या बताए थे?
आपने वेदों में बताए थे कि कि अ, जो स- धर्म के 4 जो आधार बनाए गए हैं वो क- उसके अ, जातियों के आधार पे बनाए गए हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
लेकिन जो कोई पंडित या कुछ ऐसे नाम से थे उन्होंने बताए थे कर्म के आधार पे और आप उस बात में फिर पीछे हट गए थे।
अच्छा, नहीं म- न अच्छा। अरे! ए- एक सुनिए सुनिए पीछे नहीं हट गए थे। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की खबर मत सुनाइए यहाँ पे। सीधे बताइए कौन-सा था वेद का? अ, नहीं तो उसको भेजिए ना वो जोन दुष्प्रचार कर रहा है, उसको भेजिए यहाँ पे, देख लेते हैं। अभी कोई पीछे नहीं हटा हूँ, जब डिबेट यहाँ पे हुई है तो मैं कोई पीछे नहीं हटा हूँ यहाँ पे। कहानी मत सुनाइए यहाँ पे हमें। यहाँ पे जब डिबेट चल रही है तो सबूत दीजिए ना कौन से श्लोक में। अभी आप बोल रहे थे कि मनुस्मृति पर डिबेट चल रही थी, आप बोल रहे थे कि जन्म से नहीं कर्म के आधार पे होता है। अब जब मनुस्मृति मैंने खोल दिया आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट का, तो आप बोल रहे हैं वेदों के आधार पे। बताइए ना जरा मुझे वेद के आधार पे बता दीजिए, कौन-सा श्लोक गलत निकल गया था, बताइए?
से सर मैं सब सर सर सबसे पहले आया था मैं तो वो वेदों की बात करता, मनुस्मृति पहले ही मना कर दिया था मैंने।
तो बताइए बताइए, चलिए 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 वेद वेद ही बता दीजिए, बताइए, वेद बता दीजिए हमें।
तो मैंने वेद पढ़ा नहीं सर, मैंने आपकी डिबेट सुना था, उसी में मेरा निष्कर्ष निकला था कि आप गलत।
हुँ। अरे तो नहीं, तो गलत थे तो साबित कीजिए ना कैसे गलत थे? आप तो हर जगह गलत साबित हुए हैं यहाँ पे।
तो मैं नेक्स्ट बार में आपको साबित करूँगा।
सुनिए, नहीं साबित कर पाएँगे, आप यहीं पे हर जगह एक्सपोज़ हो गए हैं। आप आए थे अपने वैदिक धर्म को बताने के लिए, भारत में एक सिंगल सबूत नहीं दे पाए, आप संस्कृत का सबूत नहीं दे पाए, आप ओल्डेस्ट टेंपल का नहीं दे पाए, आप एक gurukul का सबूत नहीं दे पाए, आप अपना इतिहास का सबूत नहीं दे पाए, आप सबसे भद्रकाली का लेने गए, वो भी आपके बुद्धिस्ट स्ट्रक्चर निकल गया, आप हर जगह यहाँ एक्सपोज़ होके गए हैं। अब आप क्या कह रहे हैं, सिर्फ़ यहाँ पे क्लेम कर रहे हैं कि अगली बार आके सबूत देंगे और इसीलिए मैं गलत हूँ, क्योंकि आप अगली बार सबूत देंगे इसीलिए मैं आज गलत हूँ। आप ये कह रहे हैं। दरअसल जब भी आप आया कीजिए सबूत लेके आइए या आपका जो भी चेरी पिकिंग करता है, ज़रा सोचिए आप लोगों की क्या औकात है कि पीठ पीछे जाके वीडियो बना के वहाँ अपने को हीरोगिरी झाड़ते हो कि वहाँ जीत गए हो, पीठ पीछे वीडियो बना के। यहाँ पे डिबेट होती है, यहाँ पे सबूत दिखाइए, सबूत यहाँ पे दिखाना होता है। और एक चीज़ और मैं बता दूँ कि आपके वेद में शब्द आया है बाकायदे आप लोगों ने इस्तेमाल किया है, एक शब्द इस्तेमाल किया है, भंगी शब्द आपने इस्तेमाल किया है। ये आप लोगों की हकीकत है, आपके हर धर्म ग्रंथ में वेद में ही जाति सूचक शब्द है, वो मैं आप लोगों को दिखा ही देता हूँ। यजुर्वेद बाई दयानंद सरस्वती, ये आपने जो है गाली दिया है बाकायदे, ये देखिए ये गाली क्या दिया है आपने, दिखाया है यजुर्वेद में भंगी शब्द इस्तेमाल किया है, जाति सूचक शब्द इस्तेमाल किया है। ये पढ़िए, ये देख लीजिए ये, और अगर आपको गलत लगे तो जाके चेक कर लीजिएगा। यजुर्वेद का 30 चैप्टर का 21 नंबर जो मंत्र है, ये दयानंद सरस्वती का यजुर्वेद भाष्य है, इसमें यह लिखा हुआ है, इस पर डिबेट भी हुई है।
हाँ मैं जी।
अब बोलिए, बोलिए इसमें इसमें भंगी शब्द आया है कि नहीं आया है, बता दीजिए मुझे, पढ़ लीजिए ना।
तो सर सुनिए तो मैं, मेरा मेरा कहने का मतलब क्या है,
नहीं, नहीं, आप पढ़ लीजिए ना, आप अभी तो अभी तो आप कह रहे थे ना अभी तो आप कह रहे थे कि वेद में वेद में गलत हो गया जो मैंने दिखाया था।
जो
मैं आप तो अभी यही कह रहे थे।
जो आप दस्तावेज लाते हैं उनमें गड़बड़ी कर देते हैं।
अब तो मैंने सु- सुनिए दस्तावेज़ गड़बड़ी कैसे कर देता हूँ मैं, आप खोल के दिखा दीजिए ना। मैं तो वो जो यहाँ पे आया था, उसको यहाँ पे इतनी बुरी नंगा किया, इतना बुरा नंगा किया, पूरा पीडीएफ खोल के दिखाया, इतनी बुरी तरह से वो झल्ला के भाग गया यहाँ से। आपके लिखा हुआ है ना, अब तो ये मैंने एक दिखाया, अब एक दूसरा भी दिखाता हूँ आपको, वो भी दिखाता हूँ, ये भी देख लीजिए। वो आपकी किताब का अलग-अलग, अलग-अलग अनुवाद। पहले तो ये बता दूँ इसमें क्या लिखा है। यहाँ पे लिखते हैं, हे परमेश्वर व राजन, हयछम बंदर सी छोटी आंखों वाली शीतप्राय देवी मनुष्यों की पिंगला पीली आंखों वाली उत्पन्न कीजिए, चांडला भंगी को, यहाँ भंगी शब्द इस्तेमाल किया है, गंजे को, नित्रों को पुरुष युक्त से दूर कीजिए। भावार्थ में लिखा है, भंगी के शरीर से आया हुआ वायु दुर्गंध युक्त होने से सेवन योग्य नहीं होने के कारण दूर भगावे। ये मैंने एक दिखाया, एक दूसरा दिखाता हूँ जिसमें वो भी अनुवाद में आपके दयानंद सरस्वती ने यही बात कही है। एक सबूत थोड़े ही है। आप लोग क्या सोचते हैं कि कुछ भी कह देंगे और बाकी लोग जो हैं बेवकूफ हैं। ये लीजिए, पढ़िए ना, ये पढ़ लीजिए। ये आपका पीडीएफ भी मिल जाएगा, यजुर्वेद बाई दयानंद सरस्वती, आप ऑनलाइन सर्च कर लीजिए। उसका चैप्टर थर्टी का ट्वेंटी वन कीजिए, आइए आपको बाकायदा ये चीज मिलेगा। और इसमें भी वही चीज लिखा है, भावार्थ में लिखा है, अग्नि स्थूल पदार्थों के जलाने को समर्थ होता है, सूक्ष्म को नहीं। पृथ्वी पर निरंतर सर्पादि फिरते हैं किंतु पंछी आदि नहीं। भंगी के शरीर से आया वायु दुर्गंध युक्त होने से सेवने योग्य नहीं होता। ये इन्होंने भावार्थ में यहाँ भी लिखा है, मूल में भी ऊपर यहाँ लिखा है। चंडलाम आगे लिखा है भंगी को क्रीड़ा के अर्थ प्रवृत्त, और फिर नीचे यहाँ लिखा है पुरुष को दूर कीजिए। ये दयानंद सरस्वती का पीडीएफ भी पड़ा हुआ है, डाउनलोड करके पढ़ लीजिए। अब बताइए इसमें वेदों में यजुर्वेद भाष्य है, इसमें कैसे आ गया ये भंगी शब्द कैसे आ गया, बता दीजिए हमें। आ, क्या आपको गलत, कौन माई का लाल था जो कह रहा था कि ये गलत इसमें निकल गया, बता दीजिए हमें, बताइए मिस्टर अभिषेक।
सर ये आला नहीं था ना वो, सर ये आला नहीं था वो वो था जो अपने रहते जाति व्यवस्था में था वो।
हैं? क्या नहीं था? नहीं, नहीं, ए, एक मिनट, एक, अरे तो ये जातीय व्यवस्था की बात कर रहा हूं मैं।
जी।
इसमें भंगी शब्द कौन सी जाति नहीं है, वर्ण है, आपके वर्ण में आता है। ये यजुर्वेद भाष्य है, ये क्या वर्ण में आता है?
ये कौन कौन सी लिंक है सर ये?
ये क्या वर्ण में आता है?
ऑथेंटिक लिंक है, ऑथेंटिक लिंक है, लिंक है, लिंक है क्या ये?
हैं?
ऑथेंटिक लिंक है क्या ये?
अरे भाई, अरे ऑथेंटिक लिंक है। आप यजुर्वेद भाष्य भाई दयानंद सरस्वती डाउनलोड कर लीजिए नेट से और चैप्टर थर्टी का ट्वेंटी वन श्लोक पढ़िए, मंत्र पढ़िए और देखिए कि अगर इनके वेदों में जातिवाद नहीं है तो भंगी शब्द कैसे आया है, पढ़िए ना उसमें।
ठीक है सर, मेरे मेरे हिसाब से मैं पढ़ूंगा फिर बताऊंगा आपको।
पढ़िए।
यहाँ तो सर आप मिलावट करके ला सकते हैं।
तो पढ़ ही लीजिए, सुनिए, देखिए ये कहानी हमसे मत सुनाइए।
जी।
आप यहाँ पे जो चेरी पिकिंग खेल रहे हैं ना कि मिलावट करके ला सकते हैं, आप जब तक चेक नहीं किए हैं तो दूसरे पर कहानी मत गढ़िए कि आप नहीं चेक किए हैं। मैं फिर से वही कह रहा हूं कि आप क्या गेम खेल रहे हैं, आपको नहीं जानकारी है इसीलिए दूसरा गलत है, समझ रहे हैं ना। ये गेम यहाँ नहीं चलता है। आपको नहीं जानकारी है, आपने नहीं चेक किया है, आपने नहीं पढ़ा है, इसीलिए दूसरा गलत है, ये आप कह रहे हैं यहाँ पे। ये नहीं चलता है मिस्टर अभिषेक। जाइए पढ़िए, रेफरेंस मैंने बता दिया है, खोजिए, खोज के आइएगा फिर कहानी गढ़िएगा। आप लोगों की कहानी यही है, यहाँ बुरी तरह एक्सपोज हो जाते हो, आप पीठ पीछे जाके फर्जी वीडियो बनाते हो, आप फर्जी में दुष्प्रचार फैलाने की कोशिश करते हो कि हार गए हार गए। आपकी जीत यही होती है। ऐसे ही खुश होगे पीठ पीछे आप लोग। यहाँ सबूत लेके आओगे, सबूत दिखाओगे तब तब कुछ बात बनेगी। कहानी गढ़ रहे हैं कि इनको नहीं पता है इसीलिए मिलावट हो गई, दूसरा इसीलिए मिलावट कर दिया।